हलो फ्रेंड्स जैसी कृष्णा तो आज मैं बहुत दिन बात वीडियो बना रही हूं इतना दिन से मैं नहीं बनाई वीडियो क्योंकि थुरा सा यह हेल्थ इसू हो गया था इसलिए तो अभी दिखिए मैं जो डिजाइन बना रही हूं बहुत ही प्यारा लगे आप लोगों यह मैं चार नमबर मोती यूज़ करके अभी माला जी बनाऊंगी और यह मैं एक स्वी ली हूं और यह कॉटन धागा मैं यह थ्री कलर का कॉमिनेशन में यह माला बनाऊंगी तो देखिए इस तरह से मैं मोती लिया तो यह चार मोती वाइट है एक ग्रीन है दो वाइट है फिर एक ग्रीन है अभी इस तरह मोती लेके नॉंट लगाना है इस तरह से हो गया है अभी देखिए अभी ग्रीन और वाइट मोती में से इस तरह से नॉंट को पास करके लेके जाना है तो देखिए अभी चार मोती लिया है एक वाइट और पांच मोती एक वाइट और चार यलो मोती चार यलो मोती लेके यह यलो मोती है इसमें से निडल पास करना है इसमें से ऐसे यह इस तरह से बन गया है अभी एक वाइट मोती लेना है तिन वाइट मोती लेना है और एक ग्रीन मोती लेना है देखिए इस तरह से चार मोती लेना है लेने के बाद आभी क्या करना है देख लीजिए यह जो ग्रीन मोती है इसके उपर वाला जो वाइट मोती है इसमें से निडल पास करना है इस तरह बनेगा अभी देखिए 5 मोती लेना है 3 इस तरह से बनेगा मोती लेने की वाद यहाँ पर देखिए तीन वाइट मोती है इसके बीच वारा जो मोती है इसमें से निडल पास करना है यह इस तरह से बनेगा फिर देखिए एक वाइट मोती उसके बाद चार यल्लो मोती लेना है और अभी ये जो यल्लो मोती है उसमें इस तरह से जो पहला वाला यल्लो मोती है उसमें से निडल पास करना है तो ये इस तरह से बनेगा बनाने के बाद अभी इसके बाद आभी चार मोती लेना है तीन, वाइट और एक ग्रीन लेने के बाद आभी देखेजिए ये ग्रीन मोती जो है उसके उपर वाला जो मोती है वाइट वाला उसमें से निलल पास करना है फिर इस तरह बनेगा अभी फिर से देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच मोती लेना है तीन वाइट मोती लेना है फिर एक ग्रीन मोती लेना है और फिर एक वाइट मोती लेना है लेने के बाद यहाँ पर तीन नमबर जो मोती है वाइट मोती इसमें से रिंडल पस करना है यह इस तरह से बनते जाएगा पूरा माला तो अभी एक वाइट मोती लेना है और चार यल्लो मोती लेना है लेने के बाद अभी यह पहला वाला जो यल्लो मोती है इसमें से रिंडल पास करना है फिर यहां पर एक तीन वाइट लेना है और एक ग्रीन लेना है चार मोती लेना है लेकि इस तरह से चार मोती लेना है लेने के बाद इस मोती में से ग्रीन के उपर वाला जो वाइट मोती है उसमें से रिंडल पास करना है तो इस तरह से ये पूरा माला बनके रेडी हो जाएगा देखिए मेरा माला बनके तैयर हो गया है आप लोग को अगर बड़ा बनाना है तो आप लोग बना सकते हैं अगर छोटा बनाना है तो आप इस तरह से छोटा भी बना सकते हैं और यहां पर साइड में डोरी लागा देने से यह माला कम्प्लीट हो जाएगा आप लोग को मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं आगले वीडियो में